नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ऐलान के साथ ही अब वैक्सीन के नई कीमतों का ऐलान भी हो चुका है। आपको बता दें कि अब सरकारी अस्पतालों से लेकर प्राइवेट अस्पतालों में भी वैक्सीन उपलब्ध करवाए जाएंगे और अब इसकी नई कीमतें भी जारी कर दी गई हैं। क्या है इसकी नई कीमतें, बताते हैं विस्तार से। Covishield वैक्सीन बनाने वाली company Serum Institute of India ने बुधवार को राज्य सरकारों और प्राइवेट अस्पतालों के लिए अपने नए दाम की लिस्ट जारी कर दी है। प्राइवेट अस्पतालों को छह सौ रुपये प्रति डोज और राज्य सरकारों को चार सौ रुपये प्रति डोज के हिसाब से वैक्सीन दी जाएगी। भारत सरकार ने हाल ही में वैक्सीनेशन के नए चरण का ऐलान किया है। इस चरण में राज्य सरकार और प्राइवेट अस्पताल सीधे वैक्सीन निर्माताओं से वैक्सीन खरीद पाएंगे। अभी तक सिर्फ केंद्र सरकार ही वैक्सीन खरीद रही थी और अलग-अलग राज्यों में बांट रही थी। केंद्र सरकार के मुताबिक अभी भी पचास फीसदी वैक्सीन केंद्र सरकार को ही मिलेगी, जबकि बाकी पचास फीसदी राज्य सरकारें सीधे वैक्सीन निर्माताओं से ले पाएंगी। साथ ही प्राइवेट सेक्टर भी ऐसा कर सकेंगी। आपको बता दें कि राज्य सरकारों को चार सौ रुपये प्रति डोज तो वहीं प्राइवेट अस्पतालों को छह सौ रुपये प्रति डोज के हिसाब से यह वैक्सीन उपलब्ध करवाई जाएगी। Serum Institute ने यह दावा किया है कि दूसरे देशों के मुकाबले यह वैक्सीन काफ़ी सस्ती है। अमेरिकी वैक्सीन पंद्रह सौ रुपये प्रति डोज मिल रही है, तो वहीं रूसी वैक्सीन और चीनी वैक्सीन साढ़े सात सौ रुपये प्रति डोज मिल रही है। Serum Institute ने अपने बयान में यह कहा है कि अगले दो महीने के लिए वह बड़े स्तर पर केंद्र और राज्य सरकारों को वैक्सीन उपलब्ध कराएगा। चार से पाँच महीने के अंदर वैक्सीन का प्रोडक्शन बढ़ाने के साथ ही रिटेल बाजार के लिए इसे खोल दिया जाएगा। Serum Institute के अदार पूनावाला का कहना है कि उनकी कंपनी बच्चों के लिए वैक्सीन बनाने पर भी काम कर रही है। वहीं वैक्सीन लगाने पर ब्लड क्लॉट को लेकर अदार ने कहा कि ये बहुत ही कम केस में देखा जा रहा है। आपको बता दें कि अभी तक भारत सरकार को Serum Institute से दो सौ रुपये प्रति डोज के हिसाब से वैक्सीन मिल रही थी। केंद्र सरकार द्वारा सरकारी अस्पतालों में ये वैक्सीन मुफ्त दी जा रही थी, जबकि प्राइवेट सेंटर्स पर ढाई सौ रुपये प्रति डोज के हिसाब से दाम तय किया गया था। तो वहीं भारत सरकार ने एक मई से जो नई वैक्सीनेशन चरण का ऐलान किया है, उसके मुताबिक अब अठारह साल से अधिक उम्र वाले सभी लोगों को वैक्सीन लग पाएगी। सरकार के मुताबिक पैंतालीस साल से अधिक उम्र वाले लोगों को जिस तरह से वैक्सीन लगाई जा रही है वो जारी रहेगी, यानी सरकार सेंटर्स में इसके लिए वैक्सीन मुफ्त उपलब्ध रहेगी, यानी सरकारी सेंटर्स में इनके लिए वैक्सीन मुफ्त उपलब्ध रहेगी।
तो आपको बता दें कि इस नई लिस्ट के साथ अब सरकारी अस्पतालों और प्राइवेट अस्पतालों में भी वैक्सीन उपलब्ध रहेगा। तो वहीं एक मई से जो नए चरण से वैक्सीनेशन लगने का ऐलान हुआ है उसमें तेजी लाई जाएगी और यह देखा जाएगा कि इसमें किसी भी तरह की कमी ना पाई जाए। ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।